दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे छात्र छात्राओं का लगातार कमेंट आ रहे हैं मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना 2023 को लेकर कुछ बड़ी समस्या हो रही है आपको आवेदन करने में, जिसको लेकर क्योंकि लगातार देख पा रहे हैं दो तीन समस्या जो है मुख्य रूप से सभी छात्र छात्राएँ इस वक्त फेस कर रहे हैं। पहला वो है कि जो आवेदन करने जाते हैं उनको एक OTP जैसे समस्या का जो है प्रॉब्लम हो रही है। दूसरा जो है जेंडर में कहीं ना कहीं यहाँ पर मिस्टेक हो रहे हैं, उसको लेकर छात्र लगातार परेशान है। हम आपको सभी समस्या का समाधान बताएंगे, इस video को आप पूरा देखिएगा। video अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर करें और चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आप तक मिलती रहे तो चैनल को Subscribe Kare. आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। सबसे बड़ी समस्या अभी जो हो रही है, जो छात्र छात्राएं आवेदन करने जब जाते हैं उन्हें यहाँ पर देखेंगे अप्लाई का जो लिंक दिए गए हैं ऑनलाइन अप्लाई का, जब इस पर वो क्लिक करते हैं, यहाँ पर जब आप आते हैं सारा डिटेल फिल करने के बाद यहाँ पर देखेंगे दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला है कि मोबाइल वेरीफाई करने का है। यहाँ पर क्या होता है कि मोबाइल नंबर डालने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है वेरीफाई विथ OTP। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट के पास OTP आ रहा है। बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो बोल रहे हैं कि OTP receive नहीं हो रहा है। देखिए, जिनके पास OTP आ रहे हैं और नहीं भी आ रहे हैं, उन दोनों को यहाँ पर एक ऑप्शन OTP verify का मिलता है। वही ऑप्शन अभी जो है यहाँ पर नहीं दिया जा रहा है। और जब तक आपका मोबाइल का OTP verify नहीं होगा, मोबाइल वेरीफाई नहीं होगा, तब तक आपका फॉर्म जो है सबमिट हो ही नहीं सकता है। यही समस्या जो है बहुत सारे स्टूडेंट के ईमेल आईडी में भी हो रहे हैं। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं कि सर ईमेल आईडी पे OTP आ जा रहा है, उसको हम वेरीफाई कर रहे हैं, लेकिन हमारा प्रीव्यू नहीं हो रहा है। देखिए, रीज़न यही है कि जब तक आपका मोबाइल वेरीफाई नहीं होगा आगे की कोई प्रक्रिया आपको नहीं होगी। तो इसका समाधान क्या है? तो देखिए, ये जो समस्या है ये कोई फिक्स समस्या नहीं है या ये समस्या आपको हमेशा नहीं देखने को मिलेगा। ये समस्या इसलिए देखने को मिल रहा है क्योंकि आप जान रहे हैं मैट्रिक में करीब जो है नहीं भी होगा फिर भी 18 से 20 लाख छात्र छात्राएं मैट्रिक करते हैं और प्रथम श्रेणी से करीब जो है 10 लाख के करीब बच्चे जो होते हैं वो पास है लड़का लड़की मिलाकर। तो सभी छात्र छात्राएं जब एक बार आवेदन करते हैं तो पोर्टल पे लगातार कोई ना कोई बग आ ही जाता है। तो ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, आपको ट्राई करते रहना है, ये समस्या आपका सॉर्ट आउट होगा। OTP वाले जिनको भी समस्या हो रही तो एक दो दिन वेट कर लीजिए, एक दो दिन बाद आवेदन करेंगे, क्योंकि आवेदन आपकी जो है करीब दो तीन महीना तक चलेगी। ऐसा नहीं कि एक महीना में ही बंद हो जाएगा, तो आपको परेशान नहीं होना। तो ये एक समस्या था, इसका यही समाधान है। दूसरा एक समस्या ये है कि जब वो यहाँ से जेंडर क्या करते हैं, वो मेल डालते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे जो लड़का है उनके द्वारा ये कमेंट किए गए हैं कि हम मेल डालकर फॉर्म को सबमिट किए हैं, जो पूर्व में सबमिट कर दिए हैं, और जब वो प्रिंट आउट निकाले हैं तो उसमें उनको फीमेल दिखाता है। तो देखिए ऐसा सबके साथ नहीं हो रहा है। एक आप आवेदन देखेंगे, ये मेल कैंडिडेट है और इनका जेंडर देखेंगे मेल ही है, तो सबका ऐसा नहीं है कि फीमेल कर दिया जा रहा है। ये जो है सर्वर जिस समय बग होता है सर्वर में या जिस समय सर्वर पे लोड होता है तो आपका जेंडर भी यहाँ पर प्रिंट के समय गलत आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपने प्रीव्यू में पूरी जानकारी देखा है, आपका जेंडर सही है और आपने सही भी डाला है, तो आपको कहीं भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हंड्रेड परसेंट आपका ये जेंडर की जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगा। आप कुछ देर बाद जब ट्राई करेंगे तो आपका जो प्रिंट है वो जब निकलेगा उसमें आपकी पूरी जानकारी सही होकर ही आपको देखने को मिलेगा। तो ये हमने आपको पूरी जानकारी बताया कि जिनका अगर जेंडर में प्रॉब्लम है तो उनका क्या समाधान है, आपको परेशान नहीं होना है। दोबारा प्रिंट मिलेगा या यूजर आईडी पासवर्ड जब मिलेगा उस समय आप देखेंगे वो बिल्कुल सही रहेगा। ये सर्वर के कारण ऐसा देखने को मिल रहा है, ओटीपी भी सर्वर के कारण है। ये सब जो है आपको एक से दो दिनों में या दो तीन दिनों में ये शॉर्ट आउट हो जाएगा। ये कोई फिक्स समस्या नहीं है। वीडियो अगर आपको पसंद आ हो तो लाइक करें और इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम आपको हो रही है तो उसके रिगार्डिंग भी आप कमेंट कर सकते हैं।